नमस्कार दोस्टों एक बार फिर से आप सभी का स्वाखत हैं मेरि यूटूब चैनल टेरेस गाडनिंगज अज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे कि हम अपने मिर्च के पौधि से कैसे हम ज़्यादा से ज़्यादा मिर्च पराप्त करें कि या क्या एर करें विस्तार से चर्चा करेंगे इससे पहले अगर आप सबी मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक हापने मेरा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज आपने मेरा चैनल सब्स्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले सारी वीडियो की नोडिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहे हैं तो आएए दोस्तों शुरू करते हैं हम आज के भी से मिर्च के पौधे की केर प्लांटिंग कैसे का रहे हैं सबसे पहले सबसे जरूरी चीज दोस्तों कि जब हमें मिर्च लगानी होती है तो हमारे लिए जो सबसे जरूरी चीज होती है कि हमें मिर्च की पौध किसी नर्सरी से अगर हम ले आ रहे हैं तो हमें अच्छी वेराइटी की मिर्च की पौध लानी चाहिए क्योंकि अगर हम अच्छी वराइटे की मिर्च की पौद लगाएंगे तभी हम उसमें केर करने के बाद अच्छी मिर्च ले सकते हैं और अगर हम सीड्स से उगा रहे हैं तो हमें सीड्स अच्छी वराइटे की लेनी चाहिए हमें चुकि गमलो में मिर्च लगानी होती है जिसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी नहीं होती है कम मिट्टी में अच्छे पौध की आउसकता होती है पहली चीज़ अब दोस्तों बात करते हैं हमारा पौध तो आ गया having a seedlings दो इससे हमें हमने पौध बना लिया जब पयवद को हमें बड़े ग्रो वैग में ट्रांसफर करना होता है तो हमें फिर उसके लिए मिट्टी चाहिए तो मिट्टी हमारे मिल्च के पौधे के लिए कैसी हूँ क्यों कि हम पॉट में ग्रोवैक्स में लगा रहें हैं तो हमें अरहिटी जो है वह और फाली रिच भीम्रीम्या सुटि सभार रहें हैं चैय क्osaurus ौह क्योंरमिंगा के ला 50% garden soil देखे अआप मेरी मिट्पी देख सकते हैं 50%利2 परसेंट गार्ड स्वेल की 50% में आप कावड़ं कमपोष्ट में या किचन में कमपोष्ट ka जेप कंपोष्ट अप कंपोष्ट बनाते हैं उसको और कोई मेट मीट commitments कोई भी एक कमपोष्ट और कोआ पीट 50% mix करके 50% soil के साथ उसे mix कर देना चाहिए थोड़ा सा एक मुठी बोन्मिल पाउडर एक मुठी नीम खली मिला के हमें मिट्टी तयार करनी है अब मिट्टी तयार कर लिया हमने पौध को उसमें लगा लिया पौधा हमारा जब लग जाता है चलने लगता है तो हमें 15-20 दिन के अंतराल पर क्योंकि हमारा मिर्च का पौधा मिर्च के पौधे में 15-20 दिन के अंतराल पर आपको इसमें कंपोस्ट देते रहना चाहिए अब कंपोस्ट आपको कौन सी देनी है वह आपकी अवेलेवल्टी पर डिपरेंट करता है तो मैं आप लोगों को कोई वी ऐसी चीज नहीं बताऊंगा जो कि आपके लिए मिलना मु मैंने चीज के बारी में बात करूंगा सर तो आपको क्यूधन कंपोछ्ट सूखी हुई इस दीमिल जाएगी और कंपोछ्ट नहीं मिलती तो आपका केचेंज वेष्ट है आप कंपोष्ट वह कंपोछ्ट के वह वह UC की जिर अ वर्मी कंपोछ्ट आप कहीं से भी ले लिजी बज़े इस फिर एक मुठी, आपको अपने grow vac की मिट्टी में इस प्रकार, इसको हमें direct इसमें नहीं डाल देना है दोस्तों, इसको हमें हलकी मिट्टी ऊपर से 1 परत 1 इंच की, हमें हटा लेनी है और इस मिट्टी में, यहाँ पे हमें, लृपुंपोश्ट डालना है और इसमें मिट्टी से, भूज़ने डुञने के बाद हमें काई कудew मिट्टी से जाइना, जब कमोश्ट को ओपर डाल देँए निट नहीं फूच पाता है और जब हमने मिट्टी हटा के डाली है तो दोस्तों पौधे जब भी अपने लिए भोजन बनाते हैं तो नाकी में रूट से यहां से नहीं बनाते दोस्तों जो रूट इसकी साइड में होती हैं वहां से अपने भोजन को लेते हैं देखे जैसे यह रूट है तो यह अपना भ दालके और फिर वाटरिंग कर देनी है इसके अलावा दोस्तों 15-20 दिन के डिव अंतराल पर हमें नीम आयल का अपने मिर्च के पौधों पर स्प्रे करना चाहिए इससे क्या होता है कि हमारे मिर्च के पौधे पर कोई भी कीडे मकौडे या फिर कोई रोग हो तो वह प्रिव मेरी सपत्त को मिर्च के पौधे की ये common disease है तो जब आपके मिर्च के पौधे पर ऐसा कोई disease दिखने लग जाए मरोडिया या फिर कुछ भी तो आप इसे water से souring कर देगे साौरिंग कर देने से आपके मिर्च के पौदे की डिजीज खतम हो जाती है अब जो सबसे मेन हिस्सा है दोस्तों कि हम मुर्च का पौदा लगा लिए उसमें मिट्टी तयार कर दिये मिर्च के पौदे को हुम ने ट्रांस्प्ल植ट कर दिया आप मिर्च के बादे में वाटरिंग डोस्तों सबसे में काम होता है पौधों के लिए वाटरिंग कैसे करनी है हमें मिटी हमेरी चेक करते हैं जब हमारी यूं यू अमने उठाया अब देखे इसको हाथ से में वाटर कोड़ी को देख लेंगे एक से डिदगधी तरय मिंटेश कर नेकं अब आपके मिर्च के पौदे में फृटिंग इनग अगर आत देते रहेंगे लगातार चुकि हमारी आदत होती है हम ग्रोबैक्स में लगाएं जब भी आते हैं अपने टेरस पे तो पानी डाल देते हैं नहीं ऐसा नहीं करना है वाटरिंग करते रहने से हमारी पौधे तो बहुत बूसी होंगे हरे भरे रहेंगे पर इसमें जो फ्लॉर्स आएंगे वो जढ़ ज जाए नहीं आपको जब यूं आपको मिट्टी ड्राई है चेक करते रहना चाहिए आपने यूं खूद लिया दो इंच तक मिट्टी आपकी अगर ड्राई मिल रही है तो ही आप वाटरिंग करें तो इस प्रकार से आप अगर अपने मिर्च के पाउदे की केर करेंगे तो देर सारा फ्रूट्स देर सारी मिर्च आप अपने पाउदे पर देखिए मेरे पर लगी हुई है मिर्च बहुत सारी मिर्च लगी हुई है और इसके अलावन जब आपकी मिर्च हार्विस्ट के लायक हो जाए मिर्च मैच्योर हो जाए तो उसे हार्विस्ट ज़रूर कर ल वैब जरूर करें बनने बाद